नमस्कार, आज हम जिस विषय पर चर्चा करेंगे वो है आपका शोध या Research. और Research क्या है आज हम ये जानेंगे और इसके प्रति जो हमारा डर है उसको ख़त्म करेंगे। तो मैंने आपको बताया था कि Research क्या है कि जैसे सब्ज़ी बनाना विभिन्न तरीक़ों से, नई नई चीज़ें खोजना, आटा सानने की नई नई विधियाँ बनाना, अर्थात बहुत सारी चीज़ जो आप किसी किसी चीज़ को कुछ नवीनीकरण कर दे या पूर्व में किसी ज्ञान को उसको क्या करे, परिमार्जित कर दे, या आपके जो आस्पेक्ट है उनको बदल दे या आस्पेक्ट की जांच करे, तो वो सारी पद्धति अगर वैज्ञानिक रूप से हो, वैज्ञानिक पद्धति के अंतर्गत हो, तो उसे हम क्या कहेंगे, शोध या Research. तो जब भी हम Research की बात करते हैं तो ये बोलते हैं Research क्या है। तो Research आपने सुना कि सिस्टमेटिक एक प्रोसेस है साइंटिफिक, जिसमें प्रॉपर स्टेप होते हैं और हम नवीन ज्ञान की खोज करते हैं उसमें, या पूर्व ज्ञान को परिमार्जित करते हैं या उसकी जांच करते हैं। तीन टर्म अगर आपको समझ में आया, परिमार्जन, जांच या नवीन, अ, सृजन, तो आपको पता चल जाएगा कि शोध क्या है। अब इसके इंग्लिश वर्ड पर जाएंगे तो इसका नाम क्या है, Research. तो Research क्या है? Research मतलब किसी चीज़ को पुनः सर्च करना। पुनः सर्च करना मतलब कोई चीज़ है, अब घर में कहीं मिठाई रखी हुई है और आप रात में खोज रहे हैं उसको, तो ठीक है आपने खा लिया, वो ख़त्म हो गई, और पता है आपको कि हो सकता है कहीं और आपकी मिठाई हो, तो आप झूठे सारे डिब्बे क्या करेंगे, खंगालेंगे। अर्थात पहले जो आपने खोजा, कुछ खाने के लिए जा रहे तो आपको अचानक क्या मिल गया, मिठाई, लेकिन फिर आप कुछ और खोजने लगे, ठीक है, फिर से मिठाई खोजने लगे, तो ये क्या हो गया, आपका Research हो गया। यार Research अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस में क्या है, वैज्ञानिक विधि। अब इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे जब आपको इसके स्टेप्स बताऊंगे, लेकिन अभी हम जो Research का भूत है आपका डर का, उसको भगाने के लिए, अ, ये अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे कि शोध तो हम जान गए कि शोध क्या है, किसी चीज़ का परिमार्जन है, किसी चीज़ की जांच है, या अगर कहा जाए तो नवीन ज्ञान का सृजन आपका क्या कहा जा सकता है, एक ऐसा प्रोसेस जो एकदम नवीन आस्पेक्ट आपके सामने लाए, इसको कहेंगे Research. तो अगर पूछे कि Research करते किस पे, तो Research करेंगे किस पे, जो चीज़ कोई आपकी समस्या हो, जैसे उसे क्या कहते हैं, शोध समस्या। शोध समस्या मतलब ऐसी समस्या जिस पे हम क्या करते हैं, शोध करते हैं। जैसे लड़के और लड़कियों की आयु की का तुलनात्मक अध्ययन, या बालकों, ग्रामीण बालकों का शहरी बालकों के सापेक्ष जो समायोजन क्षमता है उनका तुलनात्मक अध्ययन। तो कोई भी चीज़ हम करते हैं, जैसे कोई भी शोध हम करते हैं तो उसमें क्या होती है, एक समस्या होती है जिस पे हमें अध्ययन करना होता है। हाँ, मतलब कक्षा दस के बालकों में बोर्ड से पहले उनके चिंतन स्तर का अध्ययन या उनके जो भय प्रवृत्ति है उसका अध्ययन, तो बहुत सारी चीज़ें जो भी आप जिस पे भी Research करते हैं उसे क्या कहेंगे, शोध की समस्या। इसी पे पूरा हमारा Research होता है। दूसरा चीज़ अगर देखा जाए कि शोध की समस्या हमें मिलती कहाँ से, तो अगर शोध समस्या की बात कहें तो हम शोध समस्या के लिए कोई क्षेत्र ढूंढते हैं, अर्थात शोध के लिए कोई एक प्रॉपर क्षेत्र, उस क्षेत्र से हम क्या करते हैं, कोई एक प्रॉपर टॉपिक पे एक समस्या खोजते हैं जिस पे हमें क्या करना है, शोध करना है। अब इसके लिए बहुत सारी कंडीशन होती है कि जो शोध करने वाला है उसका इसमें इंटरेस्ट हो या कोई अनुभव हो या कोई समस्या हो उस पर अध्ययन कर रहा हो। जैसे होता है ना कि आप बच्चों को पढ़ाते हैं तो ये चीज़ें देखते हैं कि समायोजन नहीं कर पा रहे हैं, या आप देखते हैं कि हाँ बहुत भय है एग्ज़ाम बोर्ड से पहले, जैसे बोर्ड एग्ज़ाम है, तो वो सब चीज़ें जब आप समस्या देखते हैं तो उस पर अध्ययन करने का विचार करते हैं। तो क्षेत्र आपने देख लिया, कौन से बालकों का क्षेत्र है, शिक्षण का क्षेत्र है, पाठ्यक्रम का क्षेत्र है या किसी भी चीज़ का क्षेत्र है। अब उस क्षेत्र में हम क्या देखते हैं कि उस पर्टिकुलर समस्या को लेते हैं कि जिस पे हमें अध्ययन करना हो। फिर अगर हमने शोध समस्या ले ली तो Research का प्रॉपर स्टेप होता है। अब वो स्टेप हम बाद में अध्ययन करेंगे, लेकिन मोटे-मोटे से देखेंगे कि जो कीवर्ड्स हैं वो क्या है। जब हम इस शोध समस्या को लेते हैं तो एक हमारा क्या होता है, प्रस्तावित उत्तर। जैसे अगर हमें लगता है कि बोर्ड एग्जाम से पहले बच्चों का जो तनाव होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि हमें मानते हैं, तो हम यहाँ क्या एक प्रस्तावित उत्तर लेते हैं, संभावित उत्तर लेते हैं, जिसे क्या कहते हैं, परिकल्पना। इसे कहेंगे Research प्रॉब्लम, और ये क्या होगा आपका हाइपोथेसिस। तो यहाँ पे जिस फील्ड से आपने किसी समस्या को लिया, उस जिस पर अध्ययन हमें करना है या शोध करना है, उसका हम एक प्रस्तावित उत्तर लेते हैं, जिसको क्या कहते हैं, परिकल्पना या हाइपोथेसिस। कोई ना कोई आपकी धारणा होती है कि हाँ ये चीज़ होती है, कि हाँ जेंडर मैटर करता है, आईक्यू मैटर करता है, या आपका रीज़न जो जिस क्षेत्र में रहते हैं वो मैटर करता है। तो हमारे दिमाग में कोई ना कोई पूर्वाग्रह रहते हैं, या हमने देखा होता है कि प्रीवियस Research में ये रिजल्ट प्राप्त हुए कि किसी ने इस पर Research किया था। क्योंकि जब भी हम किसी समस्या को चुनते हैं, क्षेत्र को चुनते हैं, तो उसके पीछे एक सबसे महत्वपूर्ण आपका पॉइंट होता है क्या, संबंधित साहित्य का अध्ययन। संबंधित साहित्य के अध्ययन से अगर पूछे तो क्या है ये, तो जो साहित्य है, जो समस्या आपकी, उससे संबंधित जो आपका अध्ययन होता है उस क्षेत्र से संबंधित, अर्थात हम देखते हैं कि इस पे कौन-कौन सी Research हुई। ऐसा तो नहीं कि हम जो Research कर रहे हैं वो कई बार हो चुकी हो, या रिजल्ट प्राप्त हो चुके हो, या निरर्थक हो, या हो सकता है इसका आंसर नहीं मिल सकता, या इसका ये रिजल्ट आउटकम निकल रहा है। तो बहुत सारी चीज़ों के लिए हम संबंधित साहित्य का अध्ययन, रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर करते हैं और हम एक क्या बनाते हैं, प्रस्तावित परिकल्पना, अपने अनुभव पे, अपने पूर्वाग्रह पे, या जो समस्याएं उनकी उनकी प्रकृति के आधार पे, या रिव्यू करके रिलेटेड लिटरेचर का हम क्या बनाते हैं, एक प्रस्तावित उत्तर या परिकल्पना बनाते हैं। फिर हम क्या करते हैं, एक अभिकल्प बनाते हैं, शोध अभिकल्प। ये हम जनरली जान रहे हैं कि शोध का क्या, शोध में क्या होता है। स्टेप प्रॉपर मैं आपको अगले वीडियोस में बताऊंगी कि ये, ये इसके सीक्वेंटली इसके स्टेप होते हैं, लेकिन यहाँ मोटा मोटा हमको जानना है कि Research क्या है। तो जब हमने किसी समस्या को किसी क्षेत्र से चुन लिया और हमने ये मान लिया कि हो सकता है इसका ये उत्तर हो, इसी को जांचने के लिए हम अध्ययन करते हैं कि ये उत्तर सही है कि नहीं, क्या जेंडर इफेक्ट करता है नहीं, या क्या अगर हम मानते हैं कि क्या बोर्ड से पहले जो बच्चे होते हैं उनके तनाव का स्तर ज़्यादा होता है, कक्षा 9 के एग्ज़ाम से पहले और कक्षा 10 के एग्ज़ाम से पहले बच्चों के तनाव में अंतर होता है। तो यहाँ हमारा एक प्रस्तावित उत्तर हो सकता है कि हाँ अंतर होता है या अंतर नहीं होता, या इन दोनों में कोई रिलेशनशिप नहीं है। तो कई प्रकार की परिकल्पनाएं होती हैं, अभी मैं आपको बताऊंगी। तो उसी हिसाब से क्या हम एक अभिकल्प बनाते हैं कि कौन सी विधि से हम एक्सपेरिमेंट करेंगे, तो उसमें विधि आ जाती है। तो विधियों में आपका जो प्रचलित विधि है, आपने सुना होगा अभी सिलेबस में जब मैंने बताया था आपको, दो विधियां आपकी होती हैं प्रमुख। एक आपका जो है गुणात्मक शोध और एक क्या है मात्रात्मक शोध, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव। मुख्यतः अगर हम किसी गुण का अध्ययन करें जैसे सेटिस्फैक्शन, स्ट्रेस, इन सब चीज़ों का, तो ये गुणात्मक अध्ययन हो सकता है अगर हम इसमें सिर्फ आंकड़ों को ना यूज़ करें और सिर्फ उन जो गुण हैं उनका यूज़ करें। जैसे हिस्टोरिकल आपका हो गया, केस स्टडी हो गया, किसी बच्चे के पूरे उस पर, पूरे चीज़ों पे अध्ययन करना, तो बहुत सारी चीज़ें, फिलोसफिकल हो गया आपका Research, तो ये सारे गुणात्मक जिसमें गुणों का अध्ययन करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम आंकड़ों का अध्ययन करते हैं तो वो हमारा मात्रात्मक शोध कहा जाता है। अगर अन्य प्रकारों को देखें तो इसके अलावा जो आपके अन्य प्रकार है वो हैं शोध के क्या मौलिक देखिए, अगर सीधे सीधे देखें तो अगर हम कैटेगरी वाइज उसको क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव को छोड़ दें तो तीन आपके और स्टेप होते हैं। एक आपका क्या होता है बेसिक, एक होता है अप्लाइड और एक होता है एक्शन Research. मौलिक शोध, अप्लाइड शोध और आपका क्रियात्मक शोध, तीनों शोधों में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। ये ऐसे शोध होते हैं जिसमें एकदम हमें क्या मिलता है, नई चीज़ मिलती है। कोई एक्सपेरिमेंटल जब आप चीज़ करते हैं जिसमें एकदम नया आउटकम मिले, जो एकदम नया आविष्कार कर दे, अन्वेषण कर दे, तो वो कहलाता है कौन सा, बेसिक। जैसे साइंस के स्ट्रीम में जितने भी शोध होते हैं वो बेसिक होते हैं, ठीक है। अप्लाइड में क्या है कि आपकी जो जनरली चल रहे हैं अभी व्यवहारिक शोध जिसमें आपके सर्वे वगैरह यूज़ करते हैं, तो उनमें जब हम वर्तमान में चल रही घटनाओं पे करते हैं या जो अप्लीकेबल हो किसी चीज़ पे अप्लाई करने के लिए हम करते हैं, उसके सुधार के लिए करते हैं, उसके परिमार्जन के लिए, तो वो हमारा अप्लाइड में आता है। एक्शन Research जो होता है आपका क्रियात्मक अनुसंधान, उसका क्या मतलब होता है कि ऐसा अनुसंधान जो क्रिया के ड्यूरेशन में किया जाए। ये अभी क्वेश्चन आया था कि मैम जो एक्शन Research है उसके बारे में बता दीजिए, तो उससे आपका ये जो तात्पर्य है एक्शन Research जो क्रियात्मक शोध है वो ऐसा एक शोध होता है जिसमें एक पर्टिकुलर आपका स्थान होता है। जैसे आप अपने विद्यालय में और आपके सामने कोई समस्या आ गई तो अब आप किसी गाइड को ढूंढ के Research तो करेंगे नहीं, हम क्या करते हैं उस समस्या का अध्ययन करते हैं, क्या है उसके कारणों का अध्ययन करते हैं, एक अभिकल्प बनाते हैं तात्कालिक और उस पर अध्ययन करके जो रिजल्ट निकलता है तो सिर्फ उस समूह जो क्षेत्र है उसी पे क्या करते हैं, सामान्यीकृत करते हैं। तो यहाँ अगर क्रिया के दौरान जो आपके शोध किए जाते हैं, एक तरह से कहते हैं एक्शन के ड्यूरेशन में जो प्रॉब्लम्स आती हैं उनको सॉल्व करने के लिए हम एक्शन Research करते हैं। अप्लाइड आप समझ रहे हैं और ये जो बेसिक है वो आपका बेसिक है ही। तो यहाँ जब हम अभिकल्प बनाएंगे तो अभिकल्प में ये देखते हैं कि कौन सी विधि है, ठीक, कौन सी विधि से हम ये शोध करेंगे, ये समस्या कैसी है, तुलना कर रहे हैं या सहसंबंध बता रहे हैं या नया चीज़ अन्वेषण कर रहे हैं या जांच कर रहे हैं किसी चीज़ की, तो हम उस हिसाब से विधि लेंगे। जैसे मान लीजिए हमने प्रयोगात्मक विधि ले ली, बेसिक के अंतर्गत ही आपकी जो मेथड आता है Research का, वो Research का प्रकार है और मेथड के भी कई प्रकार होते हैं। तो मेथड में आपका डिस्क्रिप्टिव हो गया, एक्सपेरिमेंटल हो गया, ठीक है, और हिस्टोरिकल हो गया। तो इसमें अगर मान लीजिए हमने क्या लिया, एक्सपेरिमेंटल ले लिया विधि, ठीक, तो विधि के बाद हम देखते हैं कि उस विधि का क्या विकल्प है, कैसे हम उसको करेंगे, हम कौन सा, किस जनसंख्या पे इस शोध का अध्ययन कर रहे हैं। मतलब जब इसका रिजल्ट निकलेगा तो जो जनसंख्या होगी वो क्या होगी, अर्थात जहां पे आपको सामान्यीकरण करना रिजल्ट, ये जो आपका परिकल्पना निकली, अगर हम कहें कि आ, हमने जौनपुर जनपद के बच्चों पे अध्ययन किया, ठीक है, तो जौनपुर जनपद के हर बच्चों पे तो करेंगे नहीं, पर्टिकुलर दो स्कूल पकड़ेंगे, चार स्कूल पकड़ेंगे, उस पे करेंगे, तो वो आपके हो जाएंगे न्यादर्श।
या सैंपल। लेकिन जब हम रिजल्ट निकालेंगे तो हम जब रिजल्ट लिखेंगे तो ये लिखेंगे कि जौनपुर जनपद के कक्षा नौ और कक्षा दस के बच्चों के बीच का तनाव के स्तर में कोई अंतर नहीं या अंतर है या धनात्मक अंतर है या ऋणात्मक अंतर है। तो इस प्रकार से अगर हम करेंगे तो ये आपकी विधि के बाद अब क्या आ जाएगा, आपका जनसंख्या किस किस पे, पॉपुलेशन क्या है आपकी, उसका सैंपल क्या होगा। सैंपल के बाद इंट्रो है, घबराइएगा मत, एक एक टॉपिक पे मैं बनाऊंगी वीडियो। अभी आप थोड़ा सा ज़्यादा, आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। इसके अलावा क्या हम किस विधि से इसको चुनेंगे, जैसे अब पता चला जौनपुर जनपद में आपको दो स्कूल चुनने हैं तो आपके घर के बगल के ही चुन लीजिए, ऐसा भी हो सकता है ना कि आपको ईजी है, लेकिन हो सकता है कि वो सुटेबल ना हो। तो कई प्रकार की आपकी विधियाँ होती है। दो अगर देखें, एक आपको प्रोबेबिलिटी मेथड होता है और एक नॉन प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी मेथड के अंतर्गत अगर हम सैम्पलिंग करते हैं तो उसका मतलब क्या होता है आप समझिए। प्रोबेबिलिटी मेथड वह मेथड है जिसमें आपका कोई चीज़ निश्चित नहीं होता। जैसे लॉटरी विधि, सब विद्यालयों का नाम डालिए, लॉटरी से निकाल दीजिए दो विद्यालय, तो आप करते टैबलिंग, टैबलेट जो टैबुलेशन करते हैं आप, टेबल बनाते हैं, तो उसमें टेबल में आप क्या करते हैं कि रैंडमली क्या करते हैं उसमें से चुन लेते हैं दो विद्यालय कि हाँ ये ये दो विद्यालय हैं जिस पे हम अध्ययन करेंगे। या आप और स्ट्रेटिफाइड आपका हुआ, क्लस्टर हुआ, तो ये सब आपकी प्रोबेबिलिटी मेथड। नॉन प्रोबेबिलिटी है तो जैसे आपका हुआ मेथड सोद्देश्य हो गया, सुविधा अनुसार हो गया। जैसे अगर आपको दिव्यांगों पे करना है तो आप हर विद्यालय को नहीं चुन सकते, आप उन्हीं विद्यालयों को चुन सकते हैं जहाँ दिव्यांगों की संख्या ज़्यादा हो, तो उसमें हम जो यूज़ करते हैं तो नॉन प्रोबेबिलिटी मेथड। तो आपकी ये समस्या पर डिपेंड होगा कि हम कैसे, कौन सी विधि लेंगे, कौन सी जनसंख्या होगी और कौन सा उसमें सैंपल होगा। अब सैंपल आपने ले लिया तो सैंपल लेने का जो तरीका होता है उसे क्या कहते हैं, सैंपलिंग टेक्निक या न्याय दर्शन, ठीक है, न्याय दर्शन। इसके बाद जो हमारी चीज़ें होती हैं, इसके बाद जो हम अध्ययन करते हैं कि कौन सी सांख्यिकी विधि कैलकुलेशन में यूज होगी। इसके बाद जो स्टेप होता है आपका क्या, कि हम किस विधि से कैलकुलेशन करेंगे। कैलकुलेशन तभी होगा जब ये आपका क्वांटिटेटिव Research होगा, और अगर क्वालिटेटिव है तो उसमें कैलकुलेशन नहीं होता। तो यहाँ पे हम जब भी देखेंगे तो देखना है कि किस प्रकार का Research है, उस हिसाब से आपका क्वांटिटी आपका जैसे रहेगा वैसा हम उसमें क्या लेंगे, एक सांख्यिकी विधि लेंगे। जैसे सांख्यिकी विधि में भी आपको बहुत सारे पढ़ने, टी टेस्ट है, एफ टेस्ट है, काई स्क्वायर है, मान विटनी है, विलकॉक्सन है, तो बहुत सारी आपकी टेक्निक्स हैं। तो घबराइए मत, एक एक पॉइंट बताया जाएगा। अभी बस दिमाग में ये माइंड मेकअप तो कर लीजिए कि पढ़ना क्या है, बहुत ज़्यादा है। अभी तो सिलेबस आपको छोटा लग रहा था ना, तो कह रहे थे चार लाइनें पांच लाइनें, तो अब देखिए कि क्या क्या है इसमें। तो यहाँ पे हमने देखा इसके बाद हम जो हमारा जो होता है कई चैप्टराइजेशन करते हैं ना थीसिस में, तो चैप्टराइजेशन में फर्स्ट चैप्टर होता है आपका भूमिका या प्रस्तावना, फिर सेकंड जो होता है वो रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर या संबंधित साहित्य का अध्ययन होता है। उसके बाद आपका थर्ड चैप्टर में अभिकल्प हो जाता है विधि, फिर फोर्थ में आप क्या करते हैं आंकड़ों का विश्लेषण व्याख्या करते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट में आप क्या करते हैं उसका निष्कर्ष, निहितार्थ, भावी शोध हेतु सुझाव। तो फिर आपका संदर्भग्रस्त सूची होता है, आपके जो सारी चीज़ें जो कलेक्ट रहती हैं डाटा उसका आप वो लगाते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें इसमें होती हैं। लेकिन देखा जाए तो इस शोध में सबसे इम्पॉर्टेंट होती है जो वो होती है शोध समस्या, किस पे आप अध्ययन कर रहे हैं, उसी के ड्यूरेशन में हम सारी चीज़ें चूज़ करते हैं। इसी पर डिपेंड है कि किस विधि से करेंगे, कौन सी जनसंख्या, जनसंख्या तो आपके एरिया वाइज होती है, कौन सी टेक्निक से हर चीज़ करेंगे और कैसे हम इसकी परिकल्पना बनाएंगे। तो ये हो गया क्या आपकी शोध की भूमिका। अब अगर शोध को हम जान लिए तो हम ये भी जान जाएं कि शोध के उत्तर को कैसे लिखते हैं, कि हम कैसे जानते हैं, कैसे जांचते हैं कि हमारा क्या आउटकम निकलेगा। जानते रहिए मौलिक शोध में तो एकदम नई चीज़ निकल के आती है, तो उसमें आपकी परिकल्पनाएं बनी भी हैं तो वो फ्लॉप हो जाती हैं, कोई अल्टरनेट आपकी रिसर्च हाइपोथेसिस आ जाती है। लेकिन अगर देखा जाए कि परिकल्पना जो होती है वह क्या होती है, परिकल्पना मतलब हाइपोथेसिस आपका वह टर्म है जो आपकी शोध समस्या का प्रस्तावित उत्तर होता है या भविष्य कथन होता है, या हम ये मानते हैं कि ये चीज़ सही हो सकती है। अगर देखा जाए तो ये तीन प्रकार से हो सकती है, बहुत सारी कैटेगरीज हैं इसकी, लेकिन हम इसको क्या करेंगे तीन प्रकार से बांटेंगे। एक तो दिशा परक, दूसरा दिशा रहित और तीसरा आपका जो है वो क्या है, शून्य। ये तीनों क्या है, परिकल्पना है। दिशा परक मतलब जिसमें दिशा, दिशा रहित जिसमें दिशा ना हो, और शून्य जिसमें दोनों चरों के बीच कोई सार्थक अंतर ना हो। दिशा परक परिकल्पना वह परिकल्पना होती है जिसमें ये बताएं कि इसमें धनात्मक या ऋणात्मक संबंध है या अंतर है या तुलनात्मक अध्ययन है, अर्थात कोई दिशा हो कि हाँ इस पे इफेक्ट पड़ता है, कि हाँ बोर्ड एग्जाम का बच्चों के तनाव पे इफेक्ट पड़ता है, लेकिन क्या पॉजिटिव या निगेटिव, अगर उसकी डायरेक्शन क्लियर हो कि किस डायरेक्शन दे रहा है, ऋणात्मक प्रभाव दे रहा है कि धनात्मक, तो उसको हम कहेंगे दिशापरक हाइपोथेसिस या परिकल्पना। अगर ये बताए कि हाँ प्रभाव पड़ता है, लेकिन ये ना बताए कि धनात्मक पड़ता है कि ऋणात्मक, तो इसे कहेंगे दिशा रहित। शून्य परिकल्पना वो परिकल्पना है जिसमें दो चर होते हैं, ठीक है, और उनके बीच कोई सार्थक अंतर नहीं होता। अक्सर हम अगर सेफ जोन में रहना चाहते हैं तो हम नल हाइपोथेसिस को लेते हैं। नल हाइपोथेसिस या शून्य परिकल्पना वह परिकल्पना है जिसमें जो आपके वेरिएबल्स हैं उनके बीच कोई सार्थक अंतर नहीं, मतलब हम ये करते हैं कि हाँ इसका इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, कुछ भी कर लीजिए इसका प्रभाव नहीं पड़ता। यहाँ क्या होता है, धनात्मक या ऋणात्मक पड़ता है, और यहाँ से पड़ता है ये नहीं पता कि कैसा पड़ता है, लेकिन यहाँ कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अगर कोई अब कहेंगे कि ये रिजल्ट क्या है, तब हम Research क्यों कर रहे हैं, तो शून्य परिकल्पना अगर देखेंगे तो म्यू वन ज़ीरो, ठीक है, यहाँ पे पहला mu one minus mu two is equal to क्या होता है, ज़ीरो। ये एक ऐसी परिकल्पना है जिसमें दो चरों के आप मध्यमान ले लीजिए या डायरेक्टली उनके मान ले लीजिए, उनके बीच में यहाँ दिखाया जाता है कि कोई सार्थक अंतर नहीं है। ये ऐसे आपका रिजल्ट होता है क्योंकि जब ये फेल होता है कि हाँ सार्थक अंतर है, तो हम एक अल्टरनेटिव आपका हाइपोथेसिस लेते हैं या Research हाइपोथेसिस उस रिजल्ट के बेसिस पे। तो सबसे सेफ जोन में रहने के लिए हम हमेशा क्या करते हैं, नल हाइपोथेसिस का यूज़ करते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया कि हमारी जो शोध है उसकी प्रस्तावित, जो उसका प्रस्तावित उत्तर है हम कैसे खोजेंगे। इसके अलावा जो वेरिएबल्स हैं आपके उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे कि जिन चीज़ों का हम अध्ययन करते हैं वेरी कराते हैं, कहते हैं डिपेंडेंट है इंडिपेंडेंट है, है ना। तो जिस पर प्रभाव देते हैं देखते हैं वो क्या होता है, डिपेंडेंट, और जिसका प्रभाव देखते हैं वो क्या होता है, इंडिपेंडेंट, ठीक है। दो चर आपके अगर हैं, मान लीजिए दो चरों में तुलनात्मक अध्ययन हुआ या आप सहसंबंधात्मक अध्ययन कर रहे हैं, तो ये हम देखते हैं कि वेरिएबल किस प्रकार के। इसके अलावा क्या होता है, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट के मध्यस्थ चर होते हैं जो मिड में आते हैं, बाह्य चर होते हैं जिन पे हमारा कोई कंट्रोलिंग नहीं होता। तो ऐसे कई प्रकार के चर होते हैं जो Research में यूज़ करे जाते हैं। लेकिन अगर चरों को परिभाषित किया जाए, जो चर होते हैं तो वो दो प्रकार के होते हैं, एक क्या गुणात्मक और एक क्या मात्रात्मक। ये हम जो बात कर रहे हैं ये वो चर है जिसे आप मापन मूल्यांकन में यूज़ करते हैं, और यहाँ अन्य भी चर है Research के, लेकिन हम ये देखेंगे कि ये चर को किस प्रकार से हम डिफाइन कर सकते हैं। तो गुणात्मक का आप जान रहे हैं कि शब्द मिले या कोई संकेत मिले तो उसे गुणात्मक कहेंगे। मात्रात्मक आपका वह चर है जिसको दो कैटेगरी में बांटा जा सकता है, एक आपका सतत और दूसरा असतत, ठीक है। तो सतत क्या है कि कोई भी संख्या धारण कर ले, ए बी सी पॉइंट बटा आधा तिहा, तो उसको सतत कहेंगे, और जो सिर्फ पूर्ण संख्या धारण करे वो असतत। तो यहाँ पे चर अगर बात करें तो ठीक है चर जानिए तो, लेकिन यहाँ पे Research के जो वेरिएबल होते हैं जिन पे हम अध्ययन करते हैं, जैसे दो चरों का कि आईक्यू का समायोजन पे प्रभाव पड़ता है, तो हम देखते हैं कि जिसको हम आ, मतलब मैनिपुलेट करते हैं, कम ज़्यादा करते हैं, उसको कहते हैं स्वतंत्र चर, और जिस पे प्रभाव देखते हैं उसको क्या कहते हैं, परतंत्र चर। इनके मिड के चर को जो बीच में मध्यस्थ के रूप में आते हैं उनको कहते हैं मध्यस्थ चर, और जो बाह्य रूप से इफेक्ट कर सकते हैं उनको कहते हैं बाह्य चर। तो बहुत सारी चीज़ें Research में आपको पढ़नी है। ये भी एक इंट्रो ही है आपका Research का, थोड़ा बहुत जो आपके दिमाग में घुसा हो घुसा हो, नहीं तो एक एक पॉइंट इसको मैं हम क्लियर करेंगे। कुल मिला जुला के Research ऐसे ही होता है। हाँ, इसके बाद एक और आपका टर्म था रेफरेंसेस। तो रेफरेंस होता है, बिब्लियोग्राफी होती है, उसमें भी कभी-कभी डिफरेंस पूछता है। तो रेफरेंस जो होता है डायरेक्ट आपके प्रॉब्लम से या वेरिएबल से कनेक्टेड जो आपके चीज़ें होती हैं डायरेक्टली उसको रेफरेंस कहेंगे, और जो बिब्लियोग्राफी होती है उससे संबंधित अन्य साहित्य भी उसमें आप ले सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें जो आपको Research में पढ़नी है और बहुत इंपॉर्टेंट है, आप पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, मेहनत करिए, स्टार्ट करिए आज से ही ए बी सी, और Research क्या है ये भी स्टार्ट करिए, इसकी विधियाँ पढ़िए, प्रविधियाँ पढ़िए, क्या चरण होते हैं। ज़्यादा नहीं है, बहुत ही थोड़ा है, बस कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करने की ज़रूरत है। बाकी जो भी चीज़ें होंगी, टूल्स कैसे बनाते हैं इसका भी हम अध्ययन करेंगे कि हाँ, जो आप इसमें टूल यूज़ करेंगे ना, अब एक्सपेरिमेंट करेंगे तो टूल तो यूज़ करेंगे, तो टूल यूज़ कैसे करेंगे, टूल यूज़ करने का आपका जो सिस्टम है, तो टूल दो प्रकार के होते हैं आपके, एक तो आपका मानकीकृत स्टैंडर्ड और एक शिक्षक द्वारा निर्मित, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि हर चीज़ हम मार्केट से ले लेते हैं तो वो आपका स्टैंडर्डाइज्ड होता है, लेकिन जो मानकीकृत नहीं मिला और ऐसा कोई आपका वेरिएबल है जिस पे टूल उपलब्ध ही नहीं, तो आप खुद से टूल बनाते हैं, तो उसके भी मैं आपको प्रॉपर स्टेप बताऊंगी कि क्या स्टेप होते हैं टूल्स के फॉर्मेशन के, कैसे आइटम एनालिसिस करते हैं उसमें, कैसे उसकी रिलायबिलिटी, वैलिडिटी, उसका नॉर्म कैसे डिसाइड होता है, तो सारी चीज़ें यहाँ पे बताई जाएंगी। बाकी इतना आप माइंड मेकअप किए रहिए Research का, और उसके आगे हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे।